ये हमारे घर के बगल में ही बहुत छोटा सा नर्सरी है दोस्तों, जहाँ मैं आई हूँ। तो दोस्तों, आप देख ही रहे हैं कि नर्सरी में बहुत सारी वैरायटी के प्लांट है। कुछ इंडोर प्लांट है, आउटडोर प्लांट है, सीजनरी प्लांट है। अभी तो विंटर सीजन के ही ज़्यादा फ्लावरिंग देखने को मिले। गुलदाउदी के छोटे छोटे पॉट्स में बहुत सारे प्लांट हैं। तो दोस्तों, ये प्लांटों को देखकर बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। ये देखिए मधुकामिनी का प्लांट है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इसमें बर्ड्स बने हुए हैं और इसकी फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी है। तो दोस्तों, आप कभी इस बात का ध्यान दिए हैं कि ये प्लांट नर्सरी में इतना अच्छा ग्रो कैसे करते हैं और यही चीज़ को जब हम अपने घर ले जाते हैं तो इनकी ग्रोथ रुक जाती है। तो नर्सरी वाले ऐसे इन प्लांटों के साथ क्या करते हैं जो हम घर पर नहीं कर पाते हैं। हम अपने घर पर इसकी मिट्टी भी बहुत अच्छी बनाते हैं, तब भी ये इतने अच्छे ग्रोथ क्यों नहीं कर पाते हैं। और इनकी मिट्टी देखा जाए दोस्तों तो बहुत ही सख्त होती है, चिकनी मिट्टी वाली ये प्लांट में ग्रो करा देते हैं। तो दोस्तों इसका क्या रीज़न है? तो यहाँ आने पर मुझे जो यहाँ इनका सीक्रेट पता चला दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करूँगी। इसलिए वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें और इस वीडियो को पूरा देखें दोस्तों कि हमारे जो नर्सरी वाले भैया हैं ये इन प्लांटों के साथ क्या करते हैं। छोटे से छोटे पॉट में भी आप देखिएगा बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्लावरिंग होते हैं, लेकिन यही हम अपने घरों में करते हैं तो कुछ प्लांट मर जाते हैं या ग्रो नहीं कर पाते हैं या फ्लावरिंग सही ढंग से नहीं हो पाती है। ये देखिए गुलदाउदी के बहुत छोटे-छोटे से प्लांट लगे हुए हैं और बहुत हेल्दी भी हैं। इसके जितने केयर हम करते हैं घर में, ये बिल्कुल उतने केयर नहीं करते हैं, लेकिन इसका मेन एक चीज़ है जो अपने प्लांटों के साथ करते हैं। देखिए कुछ प्लांट मैंने भी नर्सरी से लेकर आई थी और बहुत ही हेल्दी प्लांट है दोस्तों। तो दोस्तों ये देखिए इनकी मिट्टी, इनकी मिट्टी में काई सी लगी हुई है, तब भी इनके ग्रोथ देखिए दोस्तों काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। ये काफ़ी खूबसूरत इनके प्लांट होते हैं दोस्तों, लेकिन जब हम इनको अपने घरों में लगाएंगे तो पहले पत्ते गिरेंगे, पत्ते पीले पड़ जाते हैं। इन समस्याओं से बचने के लिए नर्सरी वाले जो करते हैं दोस्तों, आज हम वही काम करेंगे। तो दोस्तों इन प्लांटों में मिट्टी भी कम रहती है और मिट्टी भी चिकनी मिट्टी रहती है, लेकिन ये प्लांट बहुत अच्छे ग्रोथ करते हैं। तो नर्सरी वाले भैया जो हमारे प्लांटों में डालते हैं दोस्तों, चलिए आज हम अपने प्लांटों में डालते हैं, इसका रिजल्ट आप भी देखिएगा। दोस्तों ये है डीएपी के दाने। तो डीएपी के दानों में दोस्तों क्या होता है, इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन और फास्फोरस होता है। नाइट्रोजन हमारे प्लांटों को हरा करता है और उसके पत्ते हरे रखते हैं और इससे डेवलप करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। वहीं दोस्तों फास्फोरस हमारे रूट को काफ़ी अच्छा डेवलप करता है। अगर ये दोनों चीज़ हमारे प्लांटों के मिलेंगे तो यकीनन हमारा प्लांट ग्रोथ करेगा और बहुत ज़्यादा बड्स और फ्लावरिंग देगा। तो दोस्तों यही काम ये करते हैं, ना इस मिट्टी की कुराई करते हैं, ना मिट्टी में आप जिस तरह हम लोग when dry मिट्टी बनाते हैं वो भी ये काम नहीं करते हैं। सिर्फ इस छोटे से छोटे पॉट में दो से तीन यानी मुश्किल से आठ के दाने डीएपी के डालते हैं। इस तरह से ये देखिए दोस्तों वो होल बना लेते हैं क्यों, क्योंकि रूट के साइड में ही डीएपी के दाने डाले जाते हैं। अगर दोस्तों आप डीएपी के दाने डालना चाहते हैं अपने प्लांटों में तो इससे एक लीटर पानी में दस दाने आप लिक्विड बना के भी बहुत आसानी से इस प्लांटों में डाल सकते हैं। लेकिन जो तरीका वो नर्सरी वाले भैया करते हैं दोस्तों, आज हम वही करेंगे। सारे प्लांटों में अपने इसी तरह होल कर लेंगे, लेकिन आप ध्यान रखिएगा दोस्तों, रूट से थोड़ा साइड में ही हम लोग होल करेंगे, तब ये डीएपी के दाने जो हमारे हैं उसमें डालेंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों ये डीएपी के दाने हैं। डीएपी के दाने मार्केट में दोस्तों दो तरह के आते हैं, एक वाइट कलर के आते हैं, एक ब्लैक कलर के। तो अगर मार्केट में आपको इस कलर का दाने ना मिले तो घबराइएगा नहीं, वो भी डीएपी के ही दाने हैं जो हमारे प्लांटों में सेम काम करता है। तो दोस्तों इस तरह से हम सारे प्लांटों में डीएपी के दाने को अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों आप देख ही रहे हैं हमारे ये डीएपी के दाने से ही हमारा प्लांट कितना अच्छा डेवलप करता है। तो दोस्तों ये देख ही रहे हैं छोटे से छोटे पॉट में बहुत ही कम मात्रा में हम डीएपी के दाने डालते हैं। ज़्यादा मात्रा में डालने से दोस्तों इसका रिजल्ट भी ख़राब हो जाता है। डीएपी के दाना जितने हमारे प्लांटों को फ़ायदे करते हैं उतने नुकसान भी दे जाते हैं, क्योंकि कोई भी ज़्यादा मात्रा हमारे प्लांटों के लिए सही नहीं होता है। इसलिए आप दोस्तों अगर आप वर्किंग लाइफ करते हैं तो आप इस तरह से छोटे से छोटे काम करके अपने बगिया में बहुत ज़्यादा मात्रा में फूल ले सकते हैं। इसका यूज करने से प्लांट हेल्दी रहेंगे और आपके भी गार्डन में नर्सरी जैसे बहुत सारे फूल खिलने को दिखेंगे। तो दोस्तों आप ये काम छोटे से छोटे काम करके भी आप बहुत ज़्यादा प्लांटों से फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो ऐसे ही यूजफुल वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, तब तक take care and bye bye.